हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी। तो आज हम बात करने वाले हैं एक्सरसाइज 5.6 के फर्दर क्वेश्चंस की, क्वेश्चन नंबर 57 से। इससे पहले वाले क्वेश्चन अपन ने कर लिए हैं, बहुत ही आराम से, प्यार से और इज्जत के साथ उनको अलविदा कहा है कि हमें आगे आकर कभी प्रॉब्लम मत करना, ठीक है। चलो फिर स्टार्ट करते हैं question number 57। If S N denotes the sum of N terms of an AP, कि कोई एपी की एन टर्म्स का सम किससे डिनोट हो रहा है, एस एन से हो रहा है, तो प्रूव करो कि एस ट्वेल्व, एस एट और एस माइनस फोर ऐसा कुछ करने पे ऐसा आ रहा है। तो आप यहाँ से बोल सकते हो कि सर देखो, अगर हमें ये प्रूव करना है, मतलब एस ट्वेल्व की वैल्यू क्या है, three time of S eight minus S four है। तो यहाँ पे आप एक तो ये बोल सकते हो कि सर पहले मैं एस ट्वेल्व पता कर लेता हूँ, फिर मैं एस एट और एस माइनस, एस फोर पता करता हूँ, दोनों का सब्ट्रैक्शन करता हूँ, उसको थ्री से मल्टीप्लाई करके इसको इक्वल कर सकता हूँ। तो मैंने कहा अगर आप एस ट्वेल्व पता करोगे तो आपको कोई ए पी का ए भी चाहिए और डी भी चाहिए। आपको पता है, मैंने कहा लेट कर लेते हैं, ए ए है और डी डी है। ट्वेल्व टर्म्स का सम करना है तो मैं यहाँ से पहले एल एच एस पार्ट को उठा के लेके चलता हूँ। एल एच एस की वैल्यू है एस ट्वेल्व, इसको बोल सकता हूँ मैं twelve by two that is N by two, two time A plus N minus one that is twelve minus one into D. क्या ये बात समझ में आई तुम्हारे को ना? ये हो जाएगी six two A plus eleven D हो जाएगी, और एस ट्वेल्व आपको दे रखा है नहीं, तो हम इसको सोल्व करेंगे तो सिक्स टू ज़ा twelve A plus sixty six D, मतलब एस ट्वेल्व की वैल्यू क्या हो जाएगी, twelve A plus sixty D. अब यहाँ पे आर एच एस को सोल्व करने के लिए मुझे पहले एस एट सोल्व करना पड़ेगा, जिसको मैं लिख सकता हूँ eight by two, two A plus eight minus one into D, ठीक है। तो आप यहाँ से लिखोगे एट बाई टू को तो फोर लिख देते हैं, क्या लिख देते हैं, four, four into two A plus seven D, और आप इसको लिख सकते हो eight A plus seven eight जा फिफ्टी सिक्स डी। तो ये आपका क्या आ गया एस एट। तो ऐसे ही आपको एक पता करना है एस फोर, तो वो हो जाएगा four by two, two A plus four minus one into D. देखो सिंपल सा क्वेश्चन है, घबराने की जरूरत नहीं है। Two, two A plus three D और ब्रैकेट मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा फोर ए प्लस सिक्स डी। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आर एच एस को जब सोल्व करना है तो आर एच एस में क्या लिख रखा है इसने, three multiply by S eight. तो मैं एस एट की वैल्यू पुट करता हूँ, यहाँ पे बड़ा ब्रैकेट भी लगा लेते हैं। एस एट है हमारा four A, sorry S eight है एट ए, कितना है eight A, eight A plus fifty six D, उसमें से माइनस करना है four A plus six D को, ठीक है। तो इसको सोल्व करो, three eight A plus fifty six D minus four, four A minus six D, okay clear है।
अच्छा थर्टी सिक्स आएगा, सॉरी भाई यहाँ पे फिफ्टी सिक्स की जगह थर्टी सिक्स आएगा, सेवन फोर जा सॉरी ट्वेंटी एट आएगा, सात चौक अट्ठाईस, ट्वेंटी एट। तो ये भी मैं सोच रहा था कुछ तो गलती कर रहा हूँ, सेवन एट जा कर दिया मैंने डायरेक्ट, तो यहाँ पे कितना आएगा ट्वेंटी एट डी। नाउ अब देखो सोल्व करो, three into eight A minus four A कितना होता है four A, twenty eight minus six minus plus के ट्वेंटी टू डी, ओके। तो यहाँ से हमारे पास सर ट्वेल्व ए तो आ रहा है बट सिक्सटी सिक्स डी भी आ रहा है क्या, हाँ, तो ये twelve A plus sixty six D answer आ गया। तो आपको लग रहा है एल एच एस जो है वो आर एच एस के इक्वल आ रहा है, तो therefore L H S equals to R H S, ये हम प्रूव भी कर सकते हैं। समझ में आया? देखो सिंपल सा क्वेश्चन था, ज़्यादा बड़ा भी नहीं था, बट कैलकुलेशन पार्ट हम बोल सकते हैं थोड़ा बहुत है इसमें, उसको समझना जरूरी। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट। इस क्वेश्चन में देखो क्या कह रहे हैं तुम्हारे को भाई, सिंपल सी बात है, एक चोर है, आफ्टर कमिटिंग ए थेफ्ट, एक चोर चोरी करके भागा at a uniform speed of 50 metre per minute, मतलब एक चोर है, थेफ्ट, थिफ है, एक थिफ है। अब ये जो थिफ है ये भगा कितने की स्पीड से, 50 मीटर पर मिनट की स्पीड से। ध्यान से सुनना, ठीक है। अब हुआ क्या कि आफ्टर टू मिनट, दो मिनट के बाद, तो दो मिनट तक महाराज यहाँ से चले थे, लगभग यहाँ तक तो पहुँचे ही होंगे, तो मतलब हंड्रेड मीटर तो पहुँच गए आगे। बोले हाँ सर। फिर क्या हुआ, एक policeman run to catch him, एक पुलिस वाला उसको देखकर भागा। हम अज्यूम करते हैं वो पुलिस वाला यहाँ से भागा होगा, ये थोड़ा सा सोचना पड़ेगा, ऐसा नहीं कि पुलिस वाले को 99 मीटर के बाद पता चला, ठीक है। तो वो वहीं से भागा जहाँ से चोरी की थी। He goes 60 metre in first minute, कौन, पुलिस वाला, तो यहाँ पे पुलिस है, पुलिस, उसकी स्पीड क्या है, 60 metre per minute, okay. And increase his speed, मतलब हर मिनट अपनी स्पीड बढ़ा रहा है, कितनी, 5 metre per minute, every succeeding minute, हर आगे आने वाली मिनट में। तो हम बोल सकते हैं ये दो मिनट में यहाँ पे पहुंचा है, वन मिनट और वन मिनट, बट ये वन मिनट तक यहाँ पे पहुंचा तो सिक्सटी मीटर पहुंचा। फिर दूसरे मिनट जब चला, कौन, पुलिस वाला, तो उसकी स्पीड क्या थी यहाँ पे, कोई बताएगा मुझे, जल्दी से बताओ। यस, जो थी उससे पाँच मीटर ज़्यादा हो जाएगी, सिक्सटी फाइव मीटर पर मिनट। तो अगली बार वो कितना चला, सिक्सटी फाइव। अब कई तो कहेंगे अच्छा यहीं पकड़ लिया होगा उसने, मैंने कहा क्या पता पुलिस वाला पीछे से भी तो भगा होगा। मतलब जब पुलिस वाला दो मिनट पे यहाँ पे पहुंचा तो ये महाराज दो मिनट आगे भी तो गए, बोले हाँ सर, तो सौ आगे चले गए, कितना हो गए, ये दो सौ पे है, ये यहाँ पे है चोर, और पुलिस यहाँ पे है। तो हमें करना क्या है, मैंने कहा रुक जा अभी बता रहा हूँ करना क्या है। After how many minutes the police will catch the thief, कि पुलिस उस थीफ को कितनी मिनट के बाद पकड़ेगी। तो आपने कहा सर देखो गैप कितने का है, तो हमने कहा स्टार्टिंग में गैप हंड्रेड का है, ठीक है, और वन मिनट में फिर टू मिनट में ऐसे, तो वन मिनट में हंड्रेड का है बट टू मिनट में गैप कितना है। तो हमें इस क्वेश्चन को दो तरीके से करेंगे, या बोल सकता हूँ एक तरीका ही हम स्पेसिफिक करेंगे कि सर दोनों के गैप की बात कर लें कि कितना गैप उन्होंने कवर किया है।
अब देखो होगा क्या कि सर ये जब चला 60 फिर 65 दूसरे मिनट, तो इस ये कितना पीछे रह गया? तो हम बोलेंगे सर पहले दो मिनट में तो ये कितना पीछे था, 100 मीटर पीछे था पुलिस वाला। अगले वाले में कितना हुआ, अगले एक मिनट में भी 50 मीटर पीछे चल रहा है, फिर 50 मीटर, मतलब हर बार 50 थोड़ा ना चलेगा भाई। जब इसको पुलिस वाले को इसको पकड़ना है तो कितना कवर करना है ये समझो कि कितनी स्पीड बढ़ाए, बढ़ाता जाए बढ़ाता जाएगा कि बट कितना गैप था उसको कम करना है। तो हमने कहा देखो स्टार्टिंग में ये 60 की स्पीड से चल रहा है और वो 50 की स्पीड से चल रहा है, बट यहाँ पे उसने दो मिनट का नाम लिया कि दो मिनट बाद, इसका मतलब दो मिनट में जो चोर महाराज हैं वो चोर महाराज 100 मीटर तो चले गए। तो इसका मतलब पुलिस वाले को पहले उसको पकड़ने के लिए क्या करना पड़ेगा, 100 मीटर का कवर करना पड़ेगा। पहले तो वो अपनी स्पीड को इतना बढ़ाता जाएगा बढ़ाता जाएगा कि 100 मीटर की डिस्टेंस कवर हो जाए। तो मैंने कहा अगर 100 मीटर कवर होते ही तो उसके बराबर पहुँच जाएगा। बोले हाँ, 100 मीटर पीछे चल रहा है ना पुलिस वाला, 100 मीटर अगर मान लो धीरे धीरे करके कवर कर लेता है तो उसके बराबर पहुँच जाएगा। बोले हाँ, ये बात तो समझ में आएगी, 100 मीटर कवर करते ही पुलिस वाला उसके पास पहुँच जाएगा तो उसको पकड़ लेगा। बट इस चीज़ को समझे कैसे? मैंने कहा देखो थोड़ा टाइम लगेगा पर समझने की कोशिश करना। भाई चोर हैं, सी एच ओ आर चोर, चोर महाराज यहाँ से चले थे, एक मिनट, दो मिनट, ये वन मिनट है, ये दूसरी मिनट है, ये तीसरी मिनट है। तो वो महाराज कहाँ थे? इस पर थे। कब? जब पुलिस वाले कहाँ थे? One minute, two minute, three minute, four minute. ध्यान से सुनते जाना एकदम आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। फोर मिनट है ना। जब पुलिस वाला यहाँ था तब चोर महाराज यहाँ थे। जब ये यहाँ पहुँचे अगले मिनट में, तो अगले मिनट में एक मिनट में ये कहाँ पहुँचे? यहाँ। बट ये क्या इसके बराबर है? नहीं सर, ये गलत आपने ड्रॉ कर दिया। मैंने कहा कैसे करना चाहिए था? बोले सर ये जो लाइन्स आपने ड्रॉ की हैं ये थोड़ी आगे करते जाओ। मैंने कहा कैसे? बोले सर ये लाइन थोड़ी यहाँ लाओ, फिर ये लाइन थोड़ी और आगे लाओ, फिर ये लाइन थोड़ी और आगे लाओ। मतलब बोले जब आ, मैं अलग कलर ले लेता हूँ एक बार के लिए, आ, कलर रेड ले लेते हैं। मैंने कहा जब चोर यहाँ था, ध्यान से सुनना, तो पुलिस वाला यहाँ था, ठीक है। फिर जब चोर महाराज कहाँ पहुँचे? जब चोर महाराज यहाँ पहुँचे तो पुलिस वाले पहुँचे यहाँ। समझ रहे हो बात को? देखो उसके पास जा रहा है क्या, पहले इन दोनों के बीच में, चोर के और पुलिस के, इन दोनों के बीच में कितना था? 100 मीटर। बट अब मैं ऐसे बोल सकता हूँ चोर के और पुलिस के बीच में सर 100 मीटर से कम का गैप है। ये बात समझ में आनी चाहिए। देखो अब मैं ये नहीं कह रहा कि ये क्वेश्चन नहीं आएगा तो तुम्हें कुछ नहीं आएगा, बट ये आ जाएगा तो थोड़ा बहुत कुछ और आ जाएगा, ये बोल सकता हूँ। बोले हाँ सर। नेक्स्ट मिनट में चोर महाराज यहाँ है और पुलिस महाराज कहाँ है? यहाँ है। तो आपको पता है ये डिस्टेंस क्या है ये, अगर एक्स वन ये सौ है तो ये ऑब्वियसली सौ से क्या है, कम है। ये वाली वैल्यू क्या है सर, इस वाली वैल्यू से भी थोड़ी कम है। अगर मैं इसको y ले लूँ तो बोल सकता हूँ यहाँ पे वैल्यू y से भी कम है। बताओ ये बात समझ में आई क्या पहले? बोले हाँ थोड़ी थोड़ी समझ में आ रही है, कोई दिक्कत नहीं। मैंने कहा थोड़ी थोड़ी आ रही है, बहुत अच्छी बात है, थोड़ी थोड़ी आनी चाहिए ना। ये वाली बात, ये वाली बात और ये वाली बात, हर बार डिस्टेंस कम होती जा रही है। कितना कम हो रही है? बोले सर देखो पहले ये सिक्सटी की स्पीड से चला था, ये फिफ्टी की, तो पहले में तो वो दस स्पीड कवर करेगा पहली मिनट में, दूसरी मिनट में पंद्रह मिनट, ध्यान से देखो कितना करेगा पंद्रह, तीसरे में बीस, पाँच पाँच की कवर करेगा, दस दस की, दस दस की कवर करेगा। कितने की कवर करेगा, दस दस की, ठीक है ना। ये ध्यान से सुन लेना भाई थोड़ा सा, पाँच पाँच की करेगा दस, फिर पंद्रह, फिर बीस और फिर पच्चीस, ऐसे करते करते कितनी कवर कर लेगा सर हंड्रेड। टोटल मिला के कितना कवर करना है उसको हंड्रेड। अब ये दस पंद्रह बीस पच्चीस कैसे है ये समझना, नहीं समझ में आया कोई दिक्कत नहीं है, कमेंट कर देना। नाउ अब मुझे पता चला सर देखो ये ये कैसे आया सर, किसी को एक बार मान लो दिमाग खराब हो गया, ये कैसे कर दिया सर आपने? मैंने कहा भाई पहले वो सिक्सटी की स्पीड से चला था, फिर वो सिक्सटी फाइव की स्पीड से चला है, और फिर वो कितने की स्पीड से चला है, पुलिस महाराज, पुलिस महाराज चले हैं और सेवेंटी की स्पीड से, तब देख रहा हूँ मैं इसके अकॉर्डिंग, ठीक है। तो इसको एक बार आप पढ़ लेना, कोई दिक्कत नहीं है, एकदम ईजी क्वेश्चन बन जाएगा आप। बोले हाँ ठीक है सर। अब क्या करना है, मैंने कहा इसका सम हंड्रेड के इक्वल कर दो। कितनी टर्म्स हैं, मैंने कहा टर्म तो नहीं पता, एन पता चल जाए तो ये पहले आवर में, पहले मिनट में, ये दूसरे मिनट में, ये तीसरे मिनट में कवर की, ये चौथे मिनट में, बट मेरे को ये नहीं पता कि कितने मिनट में वो हंड्रेड कवर कर लेगा। तो मैंने कहा ये मेरा ए वन है, ये मेरा ए टू है, ये मेरा ए थ्री है और ये मेरा ए फोर है, ये मेरा एस एन है। तो मैं बोला एस एन का फॉर्मूला क्या होता है, बोले N by two, two A plus N minus one into D होता है। मैंने कहा पुट करो वैल्यू, एस एन की value hundred equals to N by two, two into ten plus N minus one into D कितना है, डी हमेशा पाँच चल रहा है इसमें, तो ये टू इधर आएगा तो two hundred equals to N into twenty plus five N minus five, तो two hundred equals to N into fifteen plus five N. अब मैं इसको फाइव से काट सकता हूँ, बट एक बार लिख लेते हैं, ये हो जाएगा five N square plus fifteen N, और ये टू हंड्रेड इधर आएगा तो माइनस के two hundred equals to zero. क्या तुम्हारे को यहाँ तक क्वेश्चन समझ में आया? मैं इस इक्वेशन को यहाँ लिख रहा हूँ, five N square plus fifteen N minus two hundred equals to zero. Five से काटो, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ठीक है ना। चलो तो ये आ गया N square plus three N minus forty equals to zero. Forty लाना है और थ्री आना चाहिए, टू हंड्रेड ही है ना, हाँ टू हंड्रेड ही है। नाउ अगर हम इसको सोल्व करें तो भाई फोर्टी के फैक्टर करो, फोर्टी के होंगे two into twenty, two into two into ten, फोर इंटू टेन, सेवन नहीं आ रहा, सिक्स आ रहा है, फाइव टू टू टू, तो थ्री कैसे नहीं आ रहा भाई यहाँ पे? ट्वेंटी माइनस फाइव फिफ्टीन ही होता है, two into ten okay plus five हो रहा है। तो यहाँ पे आके हम फंस गए हैं। थोड़ा सा एक बार चेक करो भाई इसको, कहीं फंसे कहाँ है, कहीं तो फंसे हैं अपन, ऐसा तो है नहीं कि कहीं नहीं फंसे, कुछ तो फंस गए। जल्दी चेक करो। फाइव टू ज़ा टेन, टू ज़ा ट्वेंटी, टू ज़ा फोर्टी होता है, ठीक है। इधर से करेंगे टू टू ज़ा फोर, टू ज़ा एट और फाइव, हाँ ये रहा N square plus eight N minus five N कर लो, एट फाइव ज़ा फोर्टी भी होता है, थ्री भी आ गया ना। अब क्या करोगे, एन कॉमन लोगे तो एन प्लस एट बचेगा, माइनस फाइव कॉमन लोगे एन प्लस एट बचेगा, दैट इज जीरो। तो एन की वैल्यू यहाँ से फाइव आ गई, मतलब पाँच मिनट बाद उसको पकड़ लेगा। देखो पहले मिनट में दस की और दस डिस्टेंस कवर कर ली ज़्यादा, दूसरे में पंद्रह कर रहा है, तीसरे में बीस कर रहा है। भाई ये क्वेश्चन थोड़ा सा हटके है, देखो मैं ये नहीं कह रहा कि हटके नहीं है, बट ये दस पंद्रह बीस पच्चीस समझ में आ जाना चाहिए। तो दस प्लस पंद्रह पच्चीस, पच्चीस पच्चीस पचास सत्तर, अगले वाले में तीस करेगा तो सौ, तो फिफ्थ वाली टर्म में कितना कर लेगा, सौ कर लेगा। समझ में आया क्या? पहले मिनट में दस और दस डिस्टेंस कम कर ली उसने, मतलब दूरी कम हो गई है चोर की और पुलिस के बीच में, फिर और कम, फिर और कम, फिर और कम, और लास्ट में पुलिस वाला उसको पकड़ लेगा। क्लियर है? इस वाले तरीके से करो या फिर आपको दूसरा तरीका कोई आता है तो ठीक है, उससे भी आप कर सकते हो। सिंपल क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखो question number 59, the sum of first n terms of three APs are S one, S two and S three. कोई सम करने हैं थ्री एपीज, तो ए पी वन, ये एग्जाम्पल भी था अपने पास, A P first, A P second और ए पी थर्ड, तीन ए पी अपने पास, ठीक है। ए पी फर्स्ट की एन टर्म्स का सम एस वन है, इसकी एन टर्म्स का सम एस टू है और इसकी एन टर्म्स का सम एस थ्री है। The first term of each AP, तो इस एपी की भी फर्स्ट टर्म फाइव है, इस एपी की भी एपी फाइव है और इस एपी की भी फर्स्ट टर्म क्या है, फाइव है। But, uh, their common differences are two four six, मतलब डी वन कितना है, टू है, इस डिफ-, uh, एपी का डी कितना है, फोर है, इस एपी का डी कितना है, सिक्स है। Uh, prove that S one plus S three equals to two time S two होता है, ये हमें प्रूव करना है। तो मैंने कहा अगर मैं इसमें एस एन निकालूं, एस वन निकालूं, जिसको मैं यहाँ पे एस एन बोलूँगा, तो वो क्या होगा, N by two, two into five plus N minus one into two होगा, और जिसको मैं और सोल्व करूँ तो ये हो जाएगा एन और S N equal S one equals to, तो मैं यहाँ पे इक्वल ही लगा देता हूँ, एस वन को ही रिप्रेजेंट कर रहा है, एन बाई टू, टू से काट देते हैं, ये टू भी कट जाएगा और ये टू भी कट जाएगा, तो n into five plus n minus one, जिसको आप बोल सकते हो n into four plus n, और आप इसको बोल सकते हो n square plus four n. Clear है बात? नाउ एस टू पता करोगे तो क्या लिखोगे, और एस टू क्या है, सेकेंड AP की एन टर्म्स का सम। तो n by two, two into five plus n minus one into four, D two four, तो टू से ये टू कटेगा बट ये फोर टू टाइम कटेगा, तो आप लिखोगे n into five plus two n minus two लिख देंगे, that is n into five तो हट जाएगा थ्री आ जाएगा यहाँ पे, फाइव माइनस टू कितना होता है, थ्री होता है ना, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा थ्री प्लस टू एन, तो जिसको आप लिख सकते हो two n square plus three n हो सकता है। Now we can calculate value of S three, that is n by two, two into five plus n minus one into six. अब टू से टू काट लो और इस सिक्स को काट दो थ्री टाइम, तो हो जाएगा n into five plus three n minus three. इसको सोल्व करो तो होगा n into two plus three n, five plus three n minus three, तो फाइव माइनस थ्री टू होता है, फाइव माइनस टू थ्री होता है, हाँ, तो यहाँ से हो जाएगा three n square plus two n. Now आपके पास एस वन, एस टू और एस थ्री की वैल्यू है, एल एच एस पार्ट लेके आओ, एल एच एस पार्ट क्या लाना है, S one plus S three पता करना है। तो मैंने कहा एस वन कितना है, n square plus four n, S three कितना है, plus three n square plus two n, तो ये वैल्यू आ रही है four n square plus six n, और ये वैल्यू हमें किसके इक्वल आनी है, आर एच एस के। आर एच एस क्या है अपने पास, टू इंटू एस टू है, तो टू इंटू एस टू कितना है, two n square plus three n है, मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा four n square plus six n. क्या दोनों पार्ट इक्वल हैं? तो हमने हमारा जो क्वेश्चन करना था उसको क्या कर लिया है, प्रूव कर लिया है। क्लियर है? सिंपल सा क्वेश्चन था, कोई बड़ी बात नहीं है। चलो नेक्स्ट देखो question number sixty. Reshma want to save, wanted to save at least sixty five hundred for sending her daughter to school next year. और रेशमा है वो चाहती है कि मैं कम से कम पैंसठ सौ रुपये सेव कर लूँ ताकि मैं अपनी बच्ची को, अ, नेक्स्ट ईयर मतलब बारह महीने बाद स्कूल में भेज सकूँ। She saved rupees four hundred fifty in the first month. तो फर्स्ट मंथ में उसकी सेविंग क्या है, फर्स्ट मंथ में उसने रुपीज़ फोर हंड्रेड फिफ्टी सेव किए हैं। एंड रेज हर सेविंग, अब अपनी सेविंग को बढ़ा रही है, मतलब सेकेंड मंथ उसकी सेविंग ऑब्वियसली कुछ ज़्यादा होने वाली है, हमें नहीं पता कितनी होने वाली है, but to rupees twenty every next month, मतलब नेक्स्ट मंथ कितना हो जाएगा, four hundred fifty plus twenty equals to फोर हंड्रेड सेवेंटी रुपये। नेक्स्ट मंथ कितने रुपए सेव करेगी? फोर हंड्रेड सेवेंटी। तो आप मुझे बता सकते हो थर्ड मंथ कितने रुपए सेव करेगी? बोले हाँ सर थर्ड मंथ आप बता सकते हैं। फोर हंड्रेड सेवेंटी में ट्वेंटी ज़्यादा, that is four hundred ninety rupees save करेगी। मैंने कहा वेरी गुड। तो आपके पास एक एपी बन रही है जो फोर हंड्रेड फिफ्टी, फोर हंड्रेड सेवेंटी और फोर हंड्रेड नाइन्टी ऐसे करके बना रही है। बट आपको ये पता है कि लास्ट वाला मंथ क्या है, ये फर्स्ट मंथ है, ये सेकंड मंथ है, थर्ड मंथ है और लास्ट वाला ट्वेल्थ मंथ है। ट्वेल्थ मंथ तक ही सेव करेगी और इन सब का सम कितना आना चाहिए? सिक्स फाइव जीरो जीरो आना चाहिए। नहीं, ये नहीं पता, ये नहीं आना चाहिए, ये नहीं करेगी, यही आना चाहिए, बट मे बी इसके आसपास आएगा, क्या आएगा वो पता नहीं। बट क्वेश्चन तुम्हें क्या करा है, how much will she be able to save in next twelve month, कि टोटल ट्वेल्थ मंथ में कितने रुपए सेव कर लेगी। तो आप कहोगे will she be able to send her daughter to the school next year, क्या वो अपनी बच्ची, बच्ची को, अ, इस लायक एबल हो गई है कि वो भेज सकेगी? मतलब वो कब भेज सकेगी? जब इन सब का सम अगर सिक्सटी फाइव हंड्रेड आ रहा है या इससे ज़्यादा आ रहा है तो, तो भेज सकती है, कम आ रहा है तो नहीं भेज सकती। मतलब हमारे को यहाँ पे इस एपी में ए भी पता है बच्चा, डी हमारे को पता है बीस रुपये बढ़ रहे हैं और कितनी टर्म्स हैं, ट्वेल्व टर्म्स हैं। तो हम डायरेक्ट ऐसे निकालते हैं जो आप बोलोगे N by two, two A plus N minus one into D होता है। तो यहाँ पे एस ट्वेल्व निकालना हमारे को, ट्वेल्व मंथ में कितनी सेविंग होंगी, twelve by two, two into four hundred fifty plus twelve minus one into D कितना है, ट्वेंटी। बताइए कटेगा सिक्स हो जाएगा, फोर्टी फाइव टू द नाइन्टी तो नाइन हंड्रेड हो जाएगा प्लस इलेवन इंटू ट्वेंटी। तो आप इसको लिखोगे six into nine hundred plus one sorry two two zero, two two zero. तो मैं इसको कैसी की हेल्प ले लेता हूँ, nine hundred plus two two zero, ये आ गया इलेवन हंड्रेड ट्वेंटी। तो सिक्स इंटू इलेवन हंड्रेड ट्वेंटी, तो इसको इंटू करते हैं सिक्स से, तो आंसर आ रहा है सिक्स थाउजेंड सेवन हंड्रेड ट्वेंटी। मतलब वो अगर इसी प्रोसेस से सेविंग करती रही तो ट्वेल्व मंथ के अंदर, बारह महीनों के अंदर उसके पास सेविंग कितनी हो जाएगी, सिक्स थाउजेंड सेवन हंड्रेड ट्वेंटी। तो ये सेविंग जो वो करना चाहती थी वो थी सिक्सटी फाइव हंड्रेड, उससे ज़्यादा है, इसका मतलब वो अपनी बच्ची को स्कूल भेज सकती है। क्लियर है ये बात? ये बात समझ में आई ना? चलो नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन। इस क्वेश्चन में देखो क्या कर रहा है, इन ए स्कूल, एक स्कूल के अंदर student decide to plant trees in and around the school to reduce air pollution. Same to same कुछ ऐसा ही एक एग्जाम्पल भी अपने पास था कि कुछ स्कूल के बच्चे बड़े समझदार हो गए थे, उन्होंने सोचा कि स्कूल के अंदर और स्कूल के बाहर कुछ ट्री लगाएँ, पेड़ पौधे लगाएँ, जिससे एयर पोल्यूशन कम हो जाए, ठीक है, और मे बी नॉइज पोल्यूशन भी कम हो जाएगी, ठीक है। It was decided that the number of trees that each section of each class will plant, मतलब सेक्शन और क्लास का क्या मतलब है? मैंने कहा अगर किसी स्कूल में एक से लेके बारह तक क्लास है, first class, second class, third class, fourth class, fifth class, ऐसे लेकर ट्वेल्थ क्लास, ठीक है ना। तो इसमें कुछ ना कुछ सेक्शंस भी, मतलब इस फर्स्ट क्लास के कुछ सेक्शंस होंगे, कितने भी हो सकते हैं मेरे को नहीं पता अभी तक, बट सेक्शंस के में होंगे उसके अकॉर्डिंग कि क्या पौधे लगेंगे। देखो, will be double of the class in which they are studying, मतलब देखो it was decided that number of trees that each section of each class will plant, each section will plant, okay, will be double of class in which they are studying. If there are 1 to 12 class in the school and each class have 2 sections, हर क्लास में दो सेक्शन है, तो इस क्लास में दो सेक्शन, तो मतलब एक पौधा ये सेक्शन लगाएगा, एक पौधा ये सेक्शन लगाएगा, बट दोनों मिलकर कितने लगा रहे हैं, टू लगा रहे हैं। ध्यान से सुनना। और ये क्या कर रहा है, will double of the class in which they are studying, जिस भी क्लास में वो पढ़ रहे हैं उससे डबल लगाएँगे। तो मैंने कहा, अ, फर्स्ट क्लास का फर्स्ट सेक्शन है, ये दो लगाएगा पौधे, ये सेकंड सेक्शन है फर्स्ट क्लास का, ये भी दो लगाएगा, तो टोटल कितने पौधे लगाएँगे, चार पौधे लगाएँगे। ध्यान से सुनना भाई, ये टू हटा दो। देखो फर्स्ट क्लास का फर्स्ट सेक्शन है और सेकंड सेक्शन है, ठीक है ना। फर्स्ट सेक्शन कितने पौधे लगाएगा, जिस क्लास में जो है उससे डबल, तो फर्स्ट क्लास में है तो फर्स्ट का डबल कितना होगा, दो, तो ये दो पौधे लगाएगा। ये सेक्शन भी दो पौधे लगाएगा और ये सेक्शन भी दो। मुझे बताओ इस क्लास में कितने हैं, दो दो बच्चे हैं, और भाई दो पौधे ये वाला सेक्शन लगाएगा, दो पौधे ये वाला सेक्शन लगाएगा, बट ये कितने लगाएगा, दो दो चार से दुगना आठ लगाएगा। कितने लगाएगा, आठ, एट पौधे। मुझे बताओ थर्ड क्लास में दो सेक्शन है तो तीन तो इसको लगाने हैं और तीन ही इसको लगाने हैं, मतलब जिस क्लास में उतने तो लगाने ही लगाने हैं, बट वो उससे डबल लगाएँगे। तो ये थर्ड क्लास में है तो इस क्लास के बच्चे कितना पौधा लगाएँगे, सिक्स पौधे, और इस क्लास के भी बच्चे कितने पौधे लगाएँगे, सिक्स पौधे। ध्यान से सुनना, पहले अगर एक एक पौधा लगाता तो तीन तीन लगाते, बट अपनी क्लास में है उससे डबल लगाएँगे। तो ये जो सेक्शन है ये छः पौधे लगाएगा, ये भी कितने लगाएगा, छः, तो टोटल कितने पौधे लगाएँगे, बारह। आपको यहाँ से पता चल रहा है कुछ एपी बन रही है, यस फोर, तो ये कितने लगाएगा, सोलह। कैसे पता चला, दो सेक्शन है, ये आठ पौधे लगाएगा और ये भी आठ, क्योंकि ये फोर्थ क्लास में है तो उसका डबल एट एट पौधे लगाएँगे। तो मुझे बताओ लास्ट वाले कितने लगाएँगे, तो सर बारह है तो चौबीस ये लगाएँगे और चौबीस ही ये लगाएँगे, तो टोटल फोर्टी एट पौधे ये लगाएँगे। समझ में आया? तो ये हमारी एक एपी बन गई, जिस एपी में ए कितना है फोर, डी कितना है फोर और एन कितना है ट्वेल्व। भाई first class second class third class से लेके ट्वेल्व क्लास तक। तो हमारे को एस एन निकालना है, तो एस ट्वेल्व का फॉर्मूला बन जाएगा twelve by two, two time A that is four plus twelve minus one into four. Two से ये टू काट लो और इस फोर को टू टाइम, तो आएगा twelve into four plus eleven into two, तो ये हो जाएगा twelve into four plus twenty two, तो आप बोलोगे ट्वेल्व इंटू ट्वेंटी सिक्स। मैं चेक करता हूँ, ट्वेल्व इंटू ट्वेंटी सिक्स आंसर आ रहा है थ्री हंड्रेड ट्वेल्व, तो एकदम सही आंसर आ रहा है, तीन सौ बारह पौधे ही वो लगाएँगे। यहाँ पे बस कंफ्यूज करने के लिए जिस क्लास में है उससे डबल पौधे लगाएँगे, ये एक बात समझने लायक है बस। ओके, एग्जाम्पल भी ऐसा आप वो भी देख सकते हो। नेक्स्ट एग्जाम्पल नंबर सिक्सटी टू, रमाकली, राम, रामकली, ठीक है ना, जो भी नाम है, would need rupees eighteen hundred for admission fee and books etcetera. Ramkali को कुछ पैसे चाहिए अठारह सौ रुपये फॉर एडमिशन फी के लिए एंड बुक्स के लिए। For her daughter to starting going to school from next year, अगले साल उसकी बच्ची को वो स्कूल भेजना चाहती है, तो वो सोच रही थी। She saves rupees fifty in the first month of this year, इस महीने की पहले मंथ को, तो वही बात है, फर्स्ट मंथ कितने रुपए सेव किए उसने, पचास रुपए। And increase her monthly saving by rupees twenty, तो बताइए दूसरे मंथ उसने कितने रुपए सेव किए होंगे? सर पिछले मंथ पचास किए थे, इस महीने सत्तर रुपए, तो दोनों महीनों महीनों का जोड़ कर कितना हो गया, एक सौ बीस रुपए, ये भी ध्यान रखना। आफ्टर ईयर, एक बारह महीने बाद, तो ट्वेल्व मंथ में कितने सेव करेंगे नहीं पता अपने को, ध्यान से सुन लेना, ट्वेल्व मंथ का नहीं पता, बट हमें पता है ट्वेल्व मंथ तक सेव जरूर करेगी। How much money will she save, कितने सेव कर लेगी। Will she able to fulfil her dream of sending her daughter to the school, हम बोलते हैं अभी बताते हैं, रुको। तो आपको पता है इस एपी में ए कितना है फिफ्टी, डी कितना है ट्वेंटी, एन कितना है ट्वेल्व। तो आपको एस ट्वेल्व पता करना है, तो आप बोलोगे twelve by two, two into fifty plus twelve minus one into twenty, two से ये टू कट गया और ये कट गया ten time, twelve into fifty plus eleven into ten, सही है? अरे हाँ या ना तो बोल दो यार कमेंट में। Now twelve bracket fifty plus one hundred ten, तो यह हो गया वन हंड्रेड सिक्सटी, तो twelve into one hundred sixty, तो हम मल्टीप्लाई करते हैं ट्वेल्व को वन हंड्रेड सिक्सटी से, तो आंसर आ रहा है नाइनटीन ट्वेंटी। तो इस अकॉर्डिंग अगर उसने पैसे सेव किए तो उन्नीस सौ बीस रुपये, और उसको चाहिए कितने थे अठारह सौ रुपये, तो बोलेंगे यस सर, वो अपनी बच्ची को स्कूल भेज सकती है उन्नीस सौ बीस रुपये के साथ, और कुछ बच जाएंगे उसके, उसको लिए कुछ एक्स्ट्रा में भी कुछ एसेसरीज प्रोवाइड करवा देगी, ठीक है ना। Now next question number sixty three, a man save rupees sixteen thousand five hundred in ten years, एक आदमी ने इतने रुपए सेव किए दस साल में। In each year after the first he save rupees hundred more than he did in the preceding year. Okay भाई एक आदमी था, उसने टेन ईयर लगाए क्या करने में, सेविंग कर ली सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये की। वो कह रहा है कि पहले साल कितना किया नहीं पता, बट दूसरे साल कितना किया, जितना पहले साल किया तो ए किया, दूसरे साल ए में सौ ज़्यादा किया, तीसरे साल कितना किया, प्रीवियस वाले से सौ ज़्यादा, तो आप बोल सकते हो ए प्लस टू हंड्रेड। मैंने कहा ठीक है, इस तरीके से एपी बनेगी, बट कितने दिनों में सर, ये फर्स्ट ईयर है, फर्स्ट ईयर ठीक है ना, ये सेकंड ईयर है, और लास्ट में टेंथ ईयर भी आएगी, तब तक उसने सेव किया और टोटल मिला के कितना किया है सोलह हज़ार पाँच सौ। तो अपने को ए पता है, ए है, डी पता है सौ है, एन पता है टेन है, और एस टेन पता है सोलह हज़ार पाँच सौ। क्या नहीं पता आपको ए, तो ए ही आपसे पूछ रहे हैं। How much did he save in the first year, पहले साल कितना किया। भाई इससे सिंपल क्वेश्चन क्या लोगे यार, बस लैंग्वेज है कंफ्यूज करने के लिए। तो आप क्या बोलोगे बच्चों, एस टेन इक्वल्स टू होता था ten by two Two into A plus ten minus one into D, ये होता है बेसिक। तो, तो ये इसको काट लेते हैं फाइव टाइम, तो five into two A plus nine into D कितना है भाई तुम्हारा, हंड्रेड, नाइन इंटू हंड्रेड, तो आएगा five into two A plus nine hundred. और ये वैल्यू किसके इक्वल होगी, कोई बताएगा मुझे? ये सारा सम किसके इक्वल होगा, सोलह हज़ार पाँच सौ के इक्वल। तो फाइव से इस नंबर को काटते हैं, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, थर्टी थ्री हंड्रेड। तो टू ए की वैल्यू आएगी thirty three hundred minus nine hundred, तो ये ट्वेंटी फोर हंड्रेड। तो ए की वैल्यू आ जाएगी twenty four hundred upon two, that is twelve hundred. मतलब क्या है ए की वैल्यू ट्वेल्व हंड्रेड आने का? सर पहले महीने या पहले साल उसने बारह सौ रुपये किए, दूसरे साल तेरह सौ, तीसरे साल चौदह सौ, ऐसे करते करते गया, दस साल तक उसने पैसे जमा किए और टोटल कितने हो गए थे, सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये हो गए। क्लियर है बात, समझ में आई? बारह सौ आ रहा है क्या आंसर? हाँ, सिक्सटी थ्री का आंसर है ट्वेल्व हंड्रेड। नेक्स्ट देखो, a man save rupees thirty two during the first year, rupees thirty six in the second year, and in this way he increase his saving by rupees four every year. मतलब फर्स्ट ईयर कितना किया, बत्तीस रुपये, सेकेंड ईयर कितना सेव किया, थर्टी सिक्स रुपीज़। तो ऐसे हर साल वो चार चार रुपये बढ़ाते जा रहा है, ठीक है। फाइंड इन व्हाट टाइम, कितने टाइम, मतलब एन ईयर के बाद ही सेविंग will rupees two hundred, उसकी सेविंग कितनी हो जाएगी, दो सौ रुपये हो जाएगी। मतलब एस एन कितना हो जाना चाहिए, दो सौ रुपये। टोटल सेविंग कितनी हो जानी चाहिए, दो सौ। तो हमने कहा यहाँ पे ए तो है थर्टी टू और डी आप बता रहे हो चार है, एन हमें पता नहीं बट एस एन पता है, तो हमने कहा एस एन का ही फॉर्मूला लगा देते हैं, N by two, two A plus N minus one into D, ये है two hundred equals to N कितना है पता नहीं, upon two, two into thirty two plus N minus one into four, two से काट लो टू और ये कटेगा टू टाइम, तो हो जाएगा N into thirty two plus two N minus two, तो हो जाएगा N into thirty plus two N equals to two hundred यहाँ पे, तो two hundred equals to thirty N plus two N square, सबको इधर ले आओ, two N square plus thirty N minus two hundred और टू का कर दो डिवाइड, तो आएगा N square plus fifteen N minus hundred equals to zero. अब हंड्रेड के करने हैं दो फैक्टर जिसमें फिफ्टीन आना चाहिए, तो कौन से दो नंबर है जिनको मल्टीप्लाई करने पे फिफ्टीन आता है, सॉरी हंड्रेड आता है, तो टेन और टेन, चलो सोल्व करते हैं, ट्वेंटी फाइव जा आ गया ना, सीधा ही आ गया। N square plus twenty N minus five N minus hundred is zero, N common लेंगे एन प्लस ट्वेंटी आएगा, माइनस फाइव कॉमन लोगे तो एन प्लस ट्वेंटी आएगा, तो यहाँ से एन की वैल्यू कितनी आ गई फाइव, मतलब उसको कितने दिन लगेंगे, पाँच साल लग जाएँगे दो सौ रुपये सेव करने में, अगर वो पहले साल बत्तीस रुपये दूसरे साल छत्तीस रुपये सेव करता है। छोटा इन्वेस्टमेंट है बट कंपाउंड इंटरेस्ट पे चलता तो थोड़ा ज़्यादा हो जाता, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखो question number 65। A man arranged to pay off a debt of rupees 3600 by 40 annual installment which from an arithmetic series. Okay, एक आदमी क्या सोचा कि यार मैं ना एक लोन ले लिया मैंने 3600 रुपीज़ का, अब उसको मैं 40 इंस्टॉलमेंट्स में से पे करूँगा, मतलब इक्वल इंस्टॉलमेंट है, Arithmetic Progression बोला है, अर्थमेटिक सीरीज के वे में बोल रहा है, तो हमें नहीं पता, बट ये पता है कि 40 इंस्टॉलमेंट देगा तो एन की वैल्यू 40 है, और कितने रुपए देता एस एन, कितने रुपए देता सबको मिला के 3600 रुपये। तो हमें भी नहीं पता इंस्टॉलमेंट कितनी है, तो ए भी नहीं पता और डी भी नहीं पता है, ठीक है। चलो, when 30 of the installment are paid, जब उसने 30 इंस्टॉलमेंट पता दे दी तो, तो 30 इंस्टॉलमेंट दे दी, ठीक है। ही डाइज, सॉरी, भगवान उसकी आत्मा को शांति दे, वो मर गया बेचारा। Leaves 1/3 of the डेप्ट अनपेड, मतलब क्या, कितने रुपए दे दिए और कितने रुपए बच गए, तो हमें पता चला सर उसने 1/3 ऑफ डेप्ट अनपेड किया, मतलब टोटल कितने रुपए देने थे 3600, उसमें से कितने दे दिए सर 3600 का टू बाई थ्री तो दे दिया और 3600 का वन बाई थ्री नहीं दिया। ध्यान से सुनना, 1/3 देना बाकी है, टू बाई थ्री दे दिया। कैसे पता गया, मैंने कहा 1/3 है, टोटल 3 में से 1 देना था तो 2 दे दिया होगा, टोटल 3 में से 1 देना है, 2 दे दिया होगा। आपको ये वाला समझ में नहीं आ रहा, हटाओ, ये तो समझ में आ रहा है। तो 36 को इससे मल्टीप्लाई वन ट्वेल्व हंड्रेड, मतलब उसको 1200 देने हैं, तो बताओ कितने दे दिए होंगे, तो आपको हो गए 3600 में से 1200 माइनस कर लो तो आएगा zero zero four two, twenty four hundred बाकी है। और इसको देखो 1200 इंटू टू, ट्वेंटी फोर हंड्रेड ही आ रहा था। तो हमारे को यहाँ पे एस एन पता चल गया है 2400। Find the value of the first payment, तो हमें ए और डी दोनों ही नहीं पता ना, इस सिचुएशन में बताई कि कितनी इंस्टॉलमेंट थी, ना डी बताई कि इंस्टॉलमेंट कितनी इंक्रीज हो रही थी, बट ये बोल गया ए पी है। तो हम बोलेंगे देखो इसकी और इसकी हेल्प से ए और डी निकल सकता है, ये एस एन है और ये भी एस एन है, एन पता है दोनों सिचुएशन में, तो ए और डी में इक्वेशन बनेगी, सोल्व कर लेते हैं। तो एस फोर्टी की वैल्यू होती है वैसे तो forty by two, two time A plus N minus one, forty minus one into D, और एस फोर्टी दे रखा है अपने को thirty six hundred equals to forty by two, two A plus four thirty nine D. अब मैं इसको काट लेता हूँ ट्वेंटी टाइम, जीरो से जीरो काट लेता हूँ और टू से इसको काट लेता हूँ वन एटी टाइम, ये तो समझ में आ रहा होगा यार। तो one eighty equals to two A plus three D हो गया, एक इक्वेशन तो आ गई, ठीक है। नाउ यहाँ पे देखो एस थर्टी दे रखा है, तो एस थर्टी का एस थर्टी है, यहाँ पे एन की जगह क्या लिख लो, थर्टी लिख लो।
एस थर्टी, थर्टी इंस्टॉलमेंट के पैसे, थर्टी इंस्टॉलमेंट में कितने रुपए दे दिए उसने। नाउ एस थर्टी का वैसे तो फॉर्मूला होता है thirty by two, two A plus twenty nine D, ठीक है। अब एस थर्टी की वैल्यू कितनी है, ट्वेंटी फोर हंड्रेड, तो मैं ऐसे बोलूँ ये टू इधर आएगा तो मल्टीप्लाई में आएगा और थर्टी आएगा डिवाइड में, equals to two A plus twenty nine D. Zero से जीरो, थ्री से घटा एट टाइम तो एटी, तो ये भी कितना हो गया one sixty equals to two A plus twenty nine D. ये दूसरी इक्वेशन आ गई आपके पास बच्चा। इन दोनों को सोल्व करना है तो मैं ऐसे लिख लूँ, और two A plus three D equals to one hundred eighty, two A plus twenty nine D equals to one hundred sixty, ठीक है भाई, twenty nine D, okay thirty nine D होगा यहाँ पे, थ्री डी नहीं होगा, थर्टी नाइन डी होगा, यहाँ पे भी थर्टी नाइन डी होगा भाई। तभी मैं सोचा माइनस में कैसे आ गया डी की वैल्यू, थर्टी नाइन डी, और यहाँ पे भी क्या आएगा थर्टी नाइन डी। अब माइनस करो, माइनस माइनस माइनस, ये तो कट गए बेचारे, thirty nine minus twenty nine ten D equals to, यहाँ पे आ गए ट्वेंटी, तो डी की वैल्यू क्या आ गई twenty by ten, it is two. D two आते ही कहीं पुट कर लो, यहाँ पुट कर लो, यहाँ कर लो, तुम्हारा मन करे वहाँ कर लो, यहाँ कर लेते हैं, तो आएगा one sixty equals to two A plus twenty nine into two, twenty nine into two. मैं दोबारा लिख देता हूँ और थोड़ा नीचे लिख लेते हैं, one sixty equals to two A plus twenty nine into two, nine two ज़ा एटीन, टू टू ज़ा four, fifty eight, two A plus fifty eight is one hundred sixty, तो टू ए की वैल्यू हो जाएगी one sixty minus fifty eight, ठीक है। अब बताओ ए की वैल्यू क्या होगी, one hundred two by two that is fifty one. मतलब पहली इंस्टॉलमेंट कितनी दी बेचारे ने, फिफ्टी वन रुपीज़ की दी है, एकदम सही आंसर है, ठीक है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तुम्हारे लिए, समझना उसको ध्यान से। There are twenty five trees at equal distance of five metre in a line. पच्चीस ट्री है, तो मैंने कहा देखो भाई ये पहला ट्री है, ये दूसरा ट्री है, ये तीसरा ट्री है, ये फोर्थ, ये फिफ्थ, ये सिक्स्थ, ऐसे करते करते ये ट्वेंटी फिफ्थ ट्री है। पच्चीस ट्री है अपने पास। सबके बीच में कितना गैप है भाई, पाँच का मीटर का। इन दोनों के बीच में भी कितने का है, पाँच मीटर का। अब क्या कह रहा है, sorry, the distance of the wall well, well का मतलब कुआँ, from the nearest tree being ten metre. Okay, अब वो मैं भी इधर भी कुआँ हो सकता है, इधर भी हो सकता है, हम इधर मानते हैं एक बार कि सर यहाँ पे एक कुआँ है अपने पास, कुआँ वेल, इस कुएँ से पहले वाले की डिस्टेंस कितनी है ट्री की, टेन मीटर है।
A gardener water a gardener water all the trees separately starting from the well. Okay, एक आदमी यहाँ खड़ा है कुएँ के पास, यहाँ से वो पानी डालने जा रहा है सबके पास। And he return to the well after watering each tree to get water for the next. Okay, पहले वाले को पानी देने के बाद वो वापस जाता है, पानी लाना है, फिर दूसरे वाले को देता है, फिर दूसरे वाले ट्री को पानी देने के बाद वो वापस पानी लाने जाता है और फिर तीसरे वाले को देता है। तो ऐसा हमने बहुत पहले एक एग्जाम्पल भी किया था, और इससे पहले एक एग्जाम्पल एनसीईआरटी का भी था कि वो टोमेटो वाली रेस, वही सेम क्वेश्चन है। Find the total distance gardener will cover in order to water all the trees. Okay, सारे को पानी देने के बाद, तो देखो सारे को पानी देने का यहाँ पे दो क्वेश्चन बन सकते हैं। भाई वो 25 वा-, वाले को पानी दे दिया, अब देने के बाद वापस कुएँ पे आ रहा है कि नहीं आ रहा, पहली बात तो ये समझनी है अपने को। तो यहाँ पे cover in order to water all the trees, distance the gardener will cover in order to water all the trees. तो इसके आगे कुछ नहीं लिखा हुआ क्या, ऑल द ट्रीज के आगे? ओके हाँ, रिटर्न टू वेल हमें यहाँ पे समझना पड़ेगा। क्या समझना पड़ेगा? रिटर्न टू वेल। देखो यहाँ पे लिखा है watering each tree to get water, तो इससे पहले ही return to the well after watering each tree, तो मेरे को लास्ट में उसको यहाँ पे भी लाना है। तो मैंने कहा देखो पहले कुएँ को पानी देने के लिए कितनी डिस्टेंस कवर करेगा, पहले ट्री को सॉरी, तो आप बोलोगे पानी निकाला और पहले वाले को दे दिया तो 10 मीटर, मैंने कहा ठीक है। दूसरे कुएँ के लिए वो यहाँ है, यहाँ सॉरी फर्स्ट ट्री पे, तो वो पानी लाने गया तो 10 तो ये हो गई। देखो यहाँ से समझना है, पहले वाले को जाने दे रहा है पानी और ये है अपना कुआँ, यहाँ पे समझो, तो वो यहाँ है अभी, ठीक है, पानी दे दिया, वापस आया 10 मीटर, फिर यहाँ से गया दूसरे वाले के पास सीधा पानी देने के लिए, तो मैंने कहा 10 मीटर वापस भी गया और 5 मीटर ये, देखो 10 मीटर आया, फिर 10 मीटर वापस गया पानी लेके, फिर 5 मीटर हो गया, तो 15 मिनट तो जाता वक्त गया और 10 मीटर आते तो, तो आप बोल सकते हो 25 जाएगा मीटर। मैंने कहा ठीक है। अब मुझे बताओ तीसरे कुएँ के लिए कितना करेगा, तो आपने कहा सर देखो यहाँ पे है, यहाँ से वापस जाएगा तो 15 जाएगा, फिर यहाँ से 15 यहाँ तक तो वापस ज़रूर आएगा, और इसके बाद 5 और जाएगा तीसरे को पानी देने के लिए, तो 15 15 30 प्लस 5 35 मीटर भी जाएगा। ओके, अभी तक भी एपी नहीं बन रही यार, पर ट्राई करते हैं फोर्थ के लिए। अब बताओ मुझे फोर्थ के लिए क्या करेगा सर, वो यहाँ से यहाँ तक जाएगा तो मतलब कितना गया, 20 गया, 20 और वापस भी आएगा, प्लस 5 भी करेगा। तो आप बोलोगे सर इस फोर्थ वाले को अगर ट्री को वाटर देना है तो 20 प्लस 20 40 प्लस 5 45 जाएगा। अब देखो एपी बन रही है। अब आप एक चेक कर रहे हो और सेकंड वाले को वाटर देने जा रहा है तो कितनी डिस्टेंस कवर कर रहा है, तो सर 15 कर रहा है, ध्यान से सुनना, 15 कर रहा है, टोटल कितनी डिस्टेंस कवर कर रहा है 15। तीसरे वाले के लिए कितनी कर रहा है 20, चौथे वाले के लिए कितनी कर रहा है कुएँ से स्टार्टिंग तक 25। तो सर देखो क्या डिफरेंस है 20 और 3, 25 और 4, क्यों पूछ रहे हो ऐसा? मैंने कहा वो लास्ट 25 वाले से वापस भी तो आएगा घूमते हुए पानी देकर। बोले हाँ सर। जब आपको ये डिस्टेंस पता चल जाए तो काम हो जाए। मैंने कहा सुनो एक काम करो, 10 मीटर हटा दो, तो ये पहले 5 गया, फिर 10 जाएगा एक से, फिर कितनी जाएगा 15 जाएगा, तो तीन तीन का गैप आ रहा है। देखो सेकंड वाले के लिए जा रहा है तो 5, थर्ड वाले के लिए 10, चौथे को पानी देने के लिए 15, तो ऐसे पांचों को पानी देने के लिए 20, मतलब five into four, five into three, छठे को जाने के लिए मैं बोल सकता हूँ 30 चलेगा। तो देख लो 5 प्लस 5 10, 15, 20, 25 है, हाँ 25, सॉरी कितना चलेगा 25। क्लियर है ये बात तो समझ में आई? तो सेवन्थ वाले के लिए कितना चलेगा 30। तो ऐसे बताओ 25 वाले के लिए कितना चलेगा, बस ये बता दो मुझे। तो 24 इंटू करना पड़ेगा समथिंग, क्या इंटू करना पड़ेगा, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, सिक्स फाइव जा थर्टी, पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस, पाँच कम कर देते ना इसको मल्टीप्लाई करके। भाई देखो यहाँ तक डिस्टेंस कवर करने के लिए कितनी कवर कर रहा है, 5 10 15 20 कर रहा है, तो मैं ऐसे बोल सकता हूँ फाइव इंटू फाइव में से बीस, पाँच कम कर दो। यहाँ पे कितना कर रहा है सर, वैसे तो वन पाँच दस पंद्रह कर रहा है, बट 5 को 4 से गुणा करते तो 20 आता है, उसमें से 5 कम, तो पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस में से 5 कम करोगे तो 120, मतलब लास्ट वाले से, लास्ट वाले से फर्स्ट वाले तक आने में उसको 120 मीटर चलना पड़ता है। तो बताओ कुएँ तक आने के लिए कितना चलना पड़ेगा, 130। तो ये भी ध्यान रखना कि सर 130 मीटर चलेगा। कब चलेगा, जब लास्ट वाले को पानी दे देगा, ये समझना एक तो। दूसरी बात सर यहाँ तक तो एपी बन रही नहीं, बट लास्ट तक एपी जरूर बन रही है। गैप कितना आ रहा है, फाइव फाइव का आ रहा है, तो इसका अलग से एडिशन करेंगे। इसमें इसकी अगर मैं बात करूँ इस एपी की, यहाँ तक जो लास्ट वाला जो कुआँ है, तो टोटल कितने हैं सर, पहले वाले को यहाँ ट्री, ट्री को पानी दे दिया, दूसरे वाले तीसरा चौथा पांचवा छठा, ऐसा करते करते अंदर अब 24 ट्री बचे हैं। कितने बचे हैं, 24 ट्रीज बचे हैं। फर्स्ट वाले ट्री को तो 10 मीटर पे पानी दे दिया, तो ए कितना है 25, डी कितना है 5, और कितने ट्री हैं 24। तो टोटल डिस्टेंस के लिए तो एपी वाला कॉन्सेप्ट लगा रहे हैं, तो एस ट्वेंटी फाइव कितना हो जाएगा, sorry S twenty four, S twenty four हो जाएगा twenty four by two, two into twenty five plus twenty four minus one into D, D D कितना है 5, तो होगा twelve into fifty plus twenty three into five, twenty three into five.
तो इसको आप लिखोगे twelve into fifty plus twenty three into five कितना होता है भाई, फाइव थ्री जा फिफ्टीन कैरी वन टेन इलेवन वन हंड्रेड कुछ आ रहेगा, one, sorry twenty three into five one hundred fifteen आ रहा है। तो one hundred fifteen plus fifty that is one hundred sixty five, और वन हंड्रेड सिक्सटी फाइव को टू से मल्टीप्लाई करता हूँ तो सर तीन सौ तीस तो यहाँ चल रहा है। क्या कर दिया मैंने, कुछ गलती कर दी क्या? Twenty three into five one hundred fifteen plus fifty one hundred sixty five into three, sorry into twelve, twelve है ना बाहर, हाँ नाइनटीन एट्टी आएगा, सॉरी यही तो गलती करें। कितना आ रहा है, नाइनटीन एट्टी आ रहा है, वन नाइन एट जीरो। तो वन नाइन एट जीरो तो इधर चला, आंसर क्या आ रहा है भाई, थर्टी फाइव हंड्रेड आ रहा है, सिक्सटी सिक्स ही क्या है, एक मिनट रुकना, हाँ तो कुछ तो गलती कर रहे हैं यार अपन। Two into twenty five twelve आ गया, twelve twenty three into five D five है, ठीक है, नाइनटीन एटी आया, प्लस टेन कर लो, नाइनटीन नाइन्टी हो जाएगा यार, नाइनटीन नाइन्टी हो गया, प्लस वन हंड्रेड थर्टी और कर लो तो nineteen ninety plus one hundred thirty, तो मेरा आंसर है टू वन टू जीरो और बुक का आंसर आया थर्टी फाइव हंड्रेड। कुछ तो गलती कर रहे हैं अपन, एक बार रुक जाओ, मेरे को ये बताओ पहले वाले के लिए कितना पानी दिया, दस, दस, बीस, पच्चीस, तो पंद्रह, पंद्रह तीस और पाँच पैंतीस, सही है यार आंसर मेरा तो आ रहा है भाई one nine nine zero plus one three zero that is two one two zero. अब इसमें कुछ ना कुछ तो लोचा जरूर है। यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आ रही है सर, डी अपन ने गलत ले रखा है, डी टेन होगा, देखो ट्वेंटी फाइव और थर्टी फाइव में डी कितना होगा टेन, तो यहाँ पे टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा टू हंड्रेड थर्टी, ठीक है, प्लस फिफ्टी इंटू ट्वेल्व। अब करो इसको सॉल्व, ये मैं सोच रहा था कुछ तो गलती हो रही है, अपने से ध्यान नहीं दिया मैंने। Two thirty plus fifty into twelve, तो आंसर आ गया थर्टी थ्री हंड्रेड सिक्सटी। अब थर्टी थ्री हंड्रेड सिक्सटी में ये वाला टेन और ये वाले वन थर्टी ऐड कर दो, तो वन हंड्रेड फोर्टी ऐड करना है किसमें, थर्टी थ्री हंड्रेड सिक्सटी में, तो सिक्स और zero sorry six plus four ten carry one, three plus two five thirty five hundred. इसको हटा देना भाई, ये गलत है, ये गलत था। तो यहाँ से आंसर आ गया प्लस वन फोर्टी करने पे three T five hundred metre. Total कितनी डिस्टेंस कवर करेगा, thirty five hundred metre distance cover करेगा। ये वाला लॉजिक समझ में आना चाहिए। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि सर लास्ट वाले से वापस, अ, कुएँ पे आने के लिए उसको कितनी डिस्टेंस कवर करनी है, कैसे मैंने वन ट्वेंटी कैलकुलेट की और उसमें वन, अ, टेन ऐड कर दिया तो वन थर्टी बन गया। इसको ज़रूर समझना, ओके।
ये थे हमारे क्वेश्चन नंबर 66 तक। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में करते हैं, तब तक आप इसकी प्रैक्टिस कीजिए। आपको कहीं पे कोई डाउट लगे, कमेंट, कुछ चीज़ें समझ में नहीं आए तो मुझे कमेंट जरूर कर सकते हैं। और thank you for watching the video.